नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका हमारे इस खास कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ स्वामी नित्यानंद, आप सभी के समक्ष उपस्थित हूं एक बहुत सुंदर सा टॉपिक लेकर के। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आप जानेंगे कि तिजोरी को हमें घर के किस कोने में रखना चाहिए, घर में हम किस कोने में तिजोरी रखें जिससे हमारे धन में वृद्धि होते रहे और हमारे घर में भगवान श्री कुबेर की कृपा सदैव बनी रहे और माँ लक्ष्मी हमारे घर में सदैव बरसात धन की करती रहें। इसके बारे में जानने के लिए आपको वीडियो को अंत तक देखना होगा और इस वीडियो को अंत तक सुनना होगा और समझना होगा कि हमें अपने घर की तिजोरी को कहाँ रखना चाहिए, कैसे रखना चाहिए और किस जगह रखनी चाहिए और किस समय रखनी चाहिए। पहली चीज़, जब भी आप अपने घर की तिजोरी को रखें तो अपने घर से ईशान कोने में, जब भी अपने घर में आप तिजोरी को स्थापित करें तो तिजोरी आपकी सदैव ईशान कोण में होनी चाहिए। दूसरी चीज़, आपकी तिजोरी जब आप रखें तो उसके नीचे आप एक लाल कपड़ा, आप एक लाल कपड़ा बिछा कर रखें और उस लाल कपड़े के किसी कोने में आप एक गांठ हल्दी बांध दें। एक गांठ हल्दी लाल कपड़े में बांधकर उसके ऊपर तिजोरी को रखें और तिजोरी में जब धन रखें, अपना सोना चांदी जेवरात या धन जो कुछ भी रखते हैं इस तिजोरी में, उस तिजोरी में आपको वाइट कौड़ी, सफ़ेद कौड़ी आपको डाल देनी चाहिए और डालने के बाद में ही आपको तिजोरी को ईशान कोण में स्थापित करनी चाहिए। ध्यान रहे कि अगर संभव है तो तिजोरी को रखते समय या कौड़ी को स्थापित करते समय या धन को रखते समय श्री सूक्त या कनकधारा का पाठ करना चाहिए। ओम अंगम हरे पुलक भूषण माश्रयंती भृंगांगनेव मुकुलाभरणम तमालम अंगीकृताखिल विभूतिरपांगलीला मांगल्यदासुम मंगल देवताया मुग्धा मुहुर्विदत मुरारे प्रेमत्रपा प्रणतानि गता गतानि मालादृश्योर्मधकरी महोत्पलेया सामे श्रीं दसत्सागर संभवाया विश्वामरेन्द्र पद विमादान दक्षम आनंद हेतुरधिकम मुर्विद्य सोपि ईशन सहित तुमैक्षणमीक्षणार्धम मिंदी वरोदर सहोदर मिंद्राय आमीलिताक्षमधिकम मुदा मुकुंद मानंद कंद मनमेश मनंगतंत्रम आके करस्थित निपक्षनेत्रम भूति भवन भुजंग सायंगनाया वाहन श्री कौस्तभेया हारावली हर नीलमय भाते। आप कनकधारा स्त्रोत अगर खुद से नहीं पढ़ सकते हैं तो आप कनकधारा स्त्रोत अपने फ़ोन में यूट्यूब पर आप डालेंगे कनकधारा स्त्रोत्र और कनकधारा स्त्रोत अपने तिजोरी को प्रतिदिन मतलब उसको श्रवण कराइए। अब तिजोरी आप कहेंगे तिजोरी सुनती तो नहीं है, उसका जो कनकधारा का वाइब्रेशन है, जो उसकी एक्टिविटी, मतलब मैं कह सकता हूँ कि जो उसमें पॉजिटिविटी है, वो अगर उस स्थान पर मैं कह सकता हूँ कि गूंज गूंजेगी और अगर उस स्थान पर पढ़ा जाता है तो मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ कि नित्य प्रत्य आपके धन में वृद्धि होगी।
इसके साथ साथ ध्यान रहे, आप जब भी अगर तिजोरी में आप धन रखते हैं तो ग्यारह या इक्कीस जो भी धन रखें उसमें आप जोड़ दें, शुभ अंक रखें। अब शुभ अंक आपको पता कैसे चलेगा? आप अगर अंक शास्त्र को मानते हैं तो आप जो आपके स्क्रीन पे नंबर फ्लैश हो रहा है, आप इस पर कॉल करके हमसे जान सकते हैं कि आपका शुभ अंक कौन सा है, कितना आप कौन कौन सा अंक आपके लिए शुभ है, कौन कौन सा अंक आपके लिए शुभ अशुभ है। आपके तिजोरी में अगर धन नहीं रुक रहा है तो उसके लिए आपको और कौन सा उपाय करना चाहिए। जिनके घर पे धन रुक ही नहीं रहा है, जिस रूम में तिजोरी हो उस रूम के मुख्य द्वार पे, जो आपका मुख्य द्वार हो, जो शयन दरवाज़ा होता है, दरवाजे में आप थोड़ा सा फिटकरी काले कपड़े में बंधवा करके और टंगवा दें। थोड़ी सी फिटकरी काले कपड़े में बंधवा कर और मतलब लगा दें दरवाजे में। और मूल रूप से आप जब भी, अच्छा एक चीज़ और ध्यान है कि जब भी आप तिजोरी से धन लेने जाइए तो आप सदैव उसमें जो धन निकालिए उसमें से कुछ उसमें फिर डाल दीजिए। जैसे आपको आपने पाँच हज़ार रुपये उस तिजोरी से निकाला और तिजोरी से पाँच हज़ार रुपये निकालने के बाद में या कोई भी चीज़ आपने निकाला, थोड़ा चीज़ उसमें से ज़्यादा निकालिए जो पुनः उसी टाइम डाल दीजिए। या आप अगर आ, मतलब करते हैं तो ऐसी विधियों को अगर अपनाते हैं तो मूलतः मुझे जहाँ तक पता है, जहाँ तक मेरा अनुभव है, ये अकाट सत्य है, शास्त्रों में वर्णित है कि आपके जीवन में कभी भी धन की कमी और आपकी तिजोरी कभी धन या सोने चांदी हीरा जवाहरात से कभी खाली नहीं होगी। और मैं आपको प्रॉमिस करता हूं कि आपके जीवन में कभी धन की तंगी भी नहीं आएगी। मैंने एक चीज़ आपको इस साथ ही साथ और बता दिया है कि जिनके तिजोरी में धन नहीं रुकता है वो कितना ही पैसा लाकर तिजोरी में पटक दें, उनके घर से तिजोरी से धन ऐसे जाया जाता है जैसे घर से जल बह जाए, है ना, जैसे किसी पहाड़ से जल डालिए तो नीचे सरोवर में चला जाए, उसी प्रकार से उनका धन बह जाता है पानी की तरह। तो पानी की तरह अगर आपका पैसा जा रहा है तो उसके लिए आपको अपने मुख्य द्वार पे काले कपड़े में फिटकरी बांध करके जरूर अपने शयन दरवाजे पे लगवाना चाहिए और उससे आपका धन रुकेगा भी और जो धन घर में खर्च हो रहा है वो ठहरेगा भी। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आपको आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको वीडियो कैसी लगी, आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए। विशेष अगर आप अपने जन्मांक चक्र के बारे में जानना चाहते हैं तो आपके जो स्क्रीन पे नंबर फ्लैश हो रहा है इस नंबर पर कॉल करके मुझसे जुड़ सकते हैं, जान सकते हैं अपने और अपनों के बारे में। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आगे फिर आपसे मिलेंगे किसी नए टॉपिक, किसी नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय सीताराम।